दोस्तों, आज किस वीडियो में हम जानेंगे मुख्यमंत्री युवा व mahila udyami yojana के बारे में, जिन योजना के तहत सरकार द्वारा 10 लाख रुपए का लोन दिया जाता है, जिनमें कि 5 लाख मुफ्त होते हैं और 5 लाख आपको लौटाना होता है। दोस्तों, इस योजना से जुड़ी काफ़ी आप लोगों का जैसे कमेंट आया हुआ है, जैसे कि करंट अकाउंट कितने डेट तक का होना चाहिए, करंट अकाउंट ओपन कैसे कराएंगे, या फिर दोस्तों इस योजना का जो लास्ट डेट कब तक है, या जो है जीएसटी रजिस्ट्रेशन कैसे करवाएंगे। इस तरह से जो है कई जो है कमेंट आप लोगों का आया हुआ है, तो उन कमेंट को देखते हुए ये वीडियो बना रहा हूँ। और आज के इस वीडियो में आपको सभी जानकारी देने वाला हूँ मुख्यमंत्री युवा व mahila udyami yojana से जुड़ी। तो दोस्तों बस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। मेरा नाम है राजकुमार और आपका अपना ही चैनल Raj helps में आपका स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आपसे एक छोटी सी गुजारिश रहेगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और इसी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। तो दोस्तों देखिए, आप लोगों का कमेंट कुछ इस प्रकार से आया है। पहला कमेंट तो यह है दोस्तों कि आप लोगों का कुछ कमेंट इस तरह से आए हैं कि जो मुख्यमंत्री युवा व mahila udyami yojana का ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया है, इनका अंतिम तिथि कब तक है, यानी लास्ट डेट कब तक है। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पे लास्ट डेट तो यहाँ पे जो जारी नहीं किया गया है, लेकिन यहाँ पे क्लियर मेंशन किया गया है कि इनका जो है लास्ट 18 जून से लेकर, जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि 18 जून से शुरू हुआ और लास्ट जो है यहाँ पे 3 महीने तक रखा गया है। तो मान लीजिए दोस्तों जो है 18 जून से स्टार्ट हुआ है, तो मान लीजिए कि जून जुलाई अगस्त, यानी कि लास्ट 18 जो है जून जुलाई अगस्त तक होना चाहिए। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पे डेट क्लियर मेंशन नहीं किया गया, लेकिन जो है लास्ट 3 मंथ तक यहाँ पे आवेदन करने की प्रक्रिया है। अब दोस्तों देखिए, दूसरा कमेंट ये आया हुआ है कि जो हम आ, करंट अकाउंट ओपन कराते हैं या फिर ऑलरेडी ओपन है, उसका कितने दिन तक वैलिडेट है। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगा कि आप जीएसटी कैसे रहेंगे या फिर कंपनी को रजिस्टर कराना चाहते हैं तो कंपनी कैसे रजिस्टर कराएंगे, या करंट अकाउंट ओपन कराते हैं तो उसमें क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट देना होगा। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इस तरह से स्क्रॉल करते नीचे आ जाता हूँ। अब नीचे आने के बाद दोस्तों देखिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एस सी एस टी के लिए, जी हाँ दोस्तों, मैं सबसे पहले अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ पे मैं बताना चाहूंगा। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है कि करंट अकाउंट संकल्प के निर्गत तिथि एस सी एस टी के लिए दिनांक 17/5/2018 के बाद साक्ष्य के साथ होना चाहिए। यानी कि दोस्तों अगर आप एस सी एस टी से आते हैं तो आपका जो है करंट अकाउंट का ओपनिंग डेट 17/5/2018 होना चाहिए। अगर दोस्तों मान लीजिए कि 16/5/2018 है तो वो जो है मान्य नहीं होगा, लेकिन 17/5/2018 से लेके अभी तक का जो है यहाँ पे मान्य होगा। तो जैसे मान लीजिए कि 18/5/2018 या फिर 19/5/2018 या फिर मान लीजिए कि अभी का करंट डेट है तो वो जो है सो मान्य हो जाएगा। ये एस सी एस टी के लिए है। अब चलिए दोस्तों, हम इसमें आपको बताते हैं कि जैसे युवा योजना के लिए कि, आ, कितने का जो है यहाँ पे वैलिडेट है, इस तरह से mahila udyami yojana के लिए जो है कितने जो है यहाँ पे करंट अकाउंट का वैलिडेट है। तो मैं यहाँ पे इस तरह से स्क्रॉल कर लिए। तो जैसे कि दोस्तों मान लीजिए कि आप ईबीसी से आते हैं या फिर बीसी वन से आते हैं, तो इस तरह के अगर आप कास्ट से आते हैं दोस्तों, तो आपका जो है यहाँ पे करंट डेट का जो है अकाउंट ओपनिंग डेट 4/2/2020 होना चाहिए, उसके बाद चल जाएंगे, लेकिन उससे पहले का नहीं चलेंगे। तो दोस्तों आप ये कैसे पता करेंगे कि मेरा जो करंट अकाउंट है वो ओपनिंग डेट क्या है? तो जो भी बैंक का आपका करंट अकाउंट ओपन है उस बैंक में विजिट कीजिए और वहां से आप स्टेटमेंट डाउनलोड कर लीजिए, या फिर बैंक में जाके बोलिए कि हमारा अकाउंट कितने तारीख को जो है एक्टिवेट हुआ था, कितने तारीख को चालू हुआ है, वो जो है एक स्टेटमेंट निकाल के दे दीजिए, तो वहां से आपको मिल जाएगा। चलिए दोस्तों, ये तो हो गया ईबीसी यानी अति पिछड़ा वर्ग के लिए। लेकिन मान लीजिए कि mahila udyami yojana के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो उनमें आपको जो है कितने तक जो है एक्सपायरी डेट होना चाहिए, सॉरी प्रारंभिक डेट होना चाहिए करंट अकाउंट के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए क्लियर मेंशन किया गया है महिला योजना के लिए करंट अकाउंट संकल्प के निर्गत तिथि महिला के लिए दिनांक तेरह पाँच दो हज़ार इक्कीस के बाद साक्ष्य के साथ जिन्होंने पहले अप्लाई किया था उनके लिए करंट अकाउंट संकल्प निर्गत तिथि अठारह पाँच दो हज़ार अठारह। तो दोस्तों देखिए mahila udyami yojana के लिए यहाँ पे बताया गया है कि जो सो तेरह पाँच दो हज़ार इक्कीस के बाद का भी चल जाएगा, लेकिन अगर उससे पहले का भी है अठारह पाँच दो हज़ार अठारह से लेकर अभी तक का, तो वो भी जो सो मान्य है। अब दोस्तों देखिए हम यहाँ पे जो सो युवा योजना के लिए भी आपको बताना चाहूंगा। तो सिंपली मैं इस तरह से यहाँ पे यहाँ पे जो सो तीर निशान पे क्लिक कर दिए और तीर निशान पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑनलाइन आवेदन अपलोड करने हेतु दस्तावेज युवा युवा योजना के लिए। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे युवा योजना के लिए भी बताया गया। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बताया गया कि करंट अकाउंट संकल्प के निर्गत की तिथि युवा के लिए दिनांक पाँच तेरह पाँच दो हजार इक्कीस के बाद साक्ष्य होना चाहिए। तो अगर आप जो सो युवा योजना के लिए ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो उनके लिए जो सो आपका करंट अकाउंट की ओपनिंग डेट जो सो तेरह पाँच दो हजार इक्कीस के बाद होना चाहिए, उससे पहले का होगा तो वो मान्य नहीं होगा। ये बात आपको हमेशा जो सो ध्यान रखना है। अब चलिए दोस्तों हम बात करते हैं कि अगर आप करंट अकाउंट ओपन कराते हैं तो उसमें आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट देना होगा। तो दोस्तों देखिए अगर आप करंट अकाउंट ओपन कराते हैं तो सबसे पहले आपको जो सो जीएसटी होना चाहिए। चलिए मैं आपको पहले बता देता हूं कि जीएसटी आप कैसे करें, जो सो रजिस्टर करेंगे। तो दोस्तों देखिए अगर आप जीएसटी रजिस्टर करना चाहते हैं तो आप जीएसटी पोर्टल पे जाके खुद से रजिस्टर कर सकते हैं, लेकिन मैं यही सजेस्ट करूंगा दोस्तों कि आप खुद से जीएसटी रजिस्टर ना करें, क्योंकि दोस्तों अगर आप रजिस्टर करते हैं तो कुछ ना कुछ गलती हो जाएगा और वो हमेशा गलती रहेगा। तो इसलिए दोस्तों आपके जो नियर या आपके गांव या आपके डिस्ट्रिक्ट में जो सीए होते हैं उनके थ्रू आप जो है जीएसटी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आपका जीएसटी रजिस्ट्रेशन हो जाते हैं उस बेस पे आप जो दोस्तों अपना करंट अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। करंट अकाउंट कैसे ओपन कराएंगे दोस्तों, तो देखिए करंट अकाउंट यहाँ पे जो दो भाग में हो सकता है दोस्तों, पहला तो सरकारी बैंक और दूसरा प्राइवेट। जी हाँ दोस्तों आपको ध्यान रखना है। तो एक बात मैं यहाँ पे क्लियर कर दूं दोस्तों कि अगर आप प्राइवेट में जो मान लीजिए करंट अकाउंट ओपन कराते हैं तो उसमें बैलेंस मेंटेनेंस कुछ ज़्यादा ही रखना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों अगर आप सरकारी बैंक में करंट अकाउंट ओपन कराते हैं तो उसमें बैलेंस मेंटेनेंस रखना तो पड़ेगा लेकिन कम रखना पड़ेगा। अब चलिए दोस्तों अगर आप करंट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो उनमें आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट देना होगा।
तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले यहाँ पे करंट अकाउंट ओपन कराने के लिए आपको जो है एक पासपोर्ट साइज फोटो देना होगा। उसके बाद दूसरे नंबर में आपको जो है आधार कार्ड देना होगा दोस्तों। तीसरे नंबर में आपको जो है पैन कार्ड देना होगा। उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे चौथे नंबर में आपको क्या देना होगा, तो दोस्तों देखिए चौथे नंबर में आपको ध्यानपूर्वक सुनना है दोस्तों, आपको जो है जीएसटी रजिस्ट्रेशन देना होगा, यानी जो आपका जीएसटी रजिस्टर है वो आपको जो है चौथे नंबर में देना होगा। तो ये सब कुछ डॉक्यूमेंट देना होगा दोस्तों। उसके बाद जो है आपसे कुछ बैलेंस मेंटेनेंस के लिए भी पूछा जाएगा, तो वो भी आप चाहे तो वहाँ पे बता सकते हैं कि मैं इतना जो इसमें बैलेंस मेंटेनेंस रखूंगा। तो कुछ यही सब बेसिक सा डिटेल आपको जो है देना होगा करंट अकाउंट ओपन कराने के लिए। लेकिन अगर आप बैंक में विजिट करते हैं और वहाँ पे आपको जो है बता भी दिया जाएगा कि आपको करंट अकाउंट ओपन कराने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट की आवश्यकता होगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में एक जानकारी था मुख्यमंत्री युवा व mahila udyami yojana से जुड़ी। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और आपके मन में कोई सवाल, कोई कंफ्यूजन, कुछ पूछना हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बेझिझक हमसे पूछ सकते हैं।